आज मैं शौपिंग करके हुँ आज मैं लोकल मारकेट से यह मैं बच्चों के लिए भुटे लाई थी जहली घर में बनाके बच्चों को दें तो हेल्दी वह बच्चे जो बाइर से लेते हैं उससे बेतर है कि घर में ले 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 यह देखिए मेरा बच्चा कितने शोक से ले भाएर साथ में चिकन लाई थी आज चिकन डोस्ट बना रही हूं और साथ में आल्यु लाई थी बत्यों के लिए तो मेरा बेटा भुत एक्साइटेड था उससने का इस नहीं से अपि दू दू करुँगा और टोंसा है मैं घुट ही से लिए तो मैं चोटे चोटे काम बच्चों से करवाते रहना चाहिए ना तो इसे ही है कि बच्चे जो न से एक्साइटीड होते हैं और खाते भी शोक्स हैं यह फिर उसने अपना किया था और मैं इसे किचन वगारा मेरा साफ था चिकन मैं वाश कर चुकी थी अब चिकन को वाश करने के बाद मैरिनेट करना था तो बच्चों को भूख लग गई फिर मैंने का चोटे बेटे को फिर मैंने ब्रेड जेम दिया और फिर मैं अपने मिशन पर लग गई मिशन में रात के डिनर की प्रेपरिशन करना लग गई अचा मैं पहले मैंने ओईल डाला है और जीयराडा रही हुं इसमें चार लोग देही बगरार यूजा करते हैं लेकिन मैं देही यूजा नहीं करती अगर जीयरों को इस तरह अगर मसल के डाला जाए तो बहुत यच् जब भी बनाती। अगर आपको उच्छा लगता है तो आप डाल सकते हैं अगर नहीं अच्छा लगता तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं अम य। इसमें डारु हूँ नमक। और रागुलर मिसाले जों से वह यूज करे ूज मैं डबे कमसाले इतनी यूज NEंहीं करती है ना तो यह कि घर की चीज होति है ची साफ सुत्री सही है तो मैं भी चारो को ने फ्रीज करवाए थे विह ने एक चिकन के तो न चारो को डूर और पर्फेक्ट था था टूके जी वाला उसमें जो मेरा आइडिया है एक मैंने नमा की शाय डाली है और तीन रेड जिलिस डाली है और ये बिल्कुल पर्फेक्ट है ना ये इसमें कोई कमी है ना कोई पेशी है बिल्कुल ये आपको पर्फेक्ट ट्रेस्पी मिलेगी अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो आप ये इसी तरह मसाले जून से आप डालके तो इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं ये में गरम साला डाला है उसे पहले हल्दी और साबध धनिया था और ये आप देखें जो चिकन होता है अगर आप उसको रोस्ट कर रहे हैं तो उसके लिए ये होता है कि आप उसको कट्स लगारें तो थोड़े डीप लगाएं इतने भी डीप ना लगाएं कि बोटी जूंसी ये बोटी से अलग हो जाए या तोड़ के निकल जाए तो इससे ये होता है कि जो मसाला आप लगाते हैं उन्दर तक जाता है और इसको कम असकम कम असकम टू हर्स के लिए मैरिनेट करके अडग दे हमने दो दफा ये बनाया था तो पहली दफा जो ये बनाया था मैंने उसी दिन रात में बनाया था वो तो ऐख्या बना थे लेकिन जो तो दूसी दफा बनायत मेरिनेशा दे तौने उसके ना और उसके बना है भूझ है। पहली दफाल वाला तेस्टी बना था लेकिन शाकार टाइम वाला उसके किसा बना था यह देख लें हैं। तो अगर कट्स नहीं आप लगाएंगे तो मसाला जूंसा वो अंदर सही तरह नहीं हड़ी तक नहीं जा सकेगा मसाला तो एस यूविश अगर आप चाहें तो ना भी लगाएं वसे लगा लें तो अच्छा रहता है ऐसे किसी दिन में ना होल चिकन भी बनाऊंगी उसकी रेस्पी भी आपको दूँगी वो भी बहुत अच्छा बनता है पर वो मैं अवन में बनाऊंगी तो आप सुनाएं आप लोग अगर रोस्ट बनाते हैं तो आप लोग को क्या मेरिनेशन का प्रोसेस होता है यह मैंने चारो कप लगाके काट्स वहरा लगाके रख दिया था और वैसे मैं प्रॉपर शेफ तो हूँ नहीं लेकिन शुकर अल्ला का जो बनाती हूं अच्छा बन है यहिमन सिर्कायड के सिर्कायड करने से जल्दी मेरिनेट भी हो जाता है सौफ भी जल्दी हो जाता है और वह चिकन की स्मैल होती है वो स्मैल भी नहीं आती है अब आपको ज्यादा लेकविड लग रहोगा तो अब मैं इसमें थोड़ा सा कॉन फलॉइर रच करूंगी त तो भी अच्छी लगती है और थोड़ा वो क्रिस्पी सा हो जाता है वो चीज मुझे जदा एट्रक्ट करती है अच्छी लगती है तो आगे आपकी मर्जिया बेश्यक आप कॉन्फरंट लगाएं ना लगाएं ना भी लगाएं तो फिर आप अगर कॉन्फरंट नहीं डालना आपने तो थोड़ा सा ओईल और सिक्का थोड़ा सा कम कर दें तो उससे भी बहुत अच्छा बन जाता है फिर साथ मैंने चटनी वहरा बना ली थी और अच्छा डिनर हो गया था हमारा चलें आप आप देखें मैं इसको कैसे जूंस है ना मैरिनेट करती हूं मैरिनेट करने आपने काट्स को खोल खोल के उसके अंदर लगाना है तब यह अच्छा बनता है और आप सुनाएं आपकी ईद कैसी गुसरी यह मेरी वीडियो जूंस है ना इद से पहले की है तो यह है कि मेरे पास टाइम नहीं था तो मैं इसको एडिट तो किया वा था वाइस ओवर करनी थी तो वाइस ओफर करने का मैं बस टाइम नहीं था तो क्योंकि ईद ती उसका जानवर लिया वा था फिर उसकी देख बाल करना और फिर गैस्ट आगे गैस्ट वगरा को देखना करना तो ईद पे मैं इतना कुछ शूट कर नहीं सकी चले मैं आपको ईद का अपना ड्रेस जो उसा है ना वो जरूर दिखा दूँगी कि ईद का मेरा ड्रेस कौन सा था उसके इलावा बच्चों के कप्ड़े वगरा जो उसके है वो अपनी शौप है हमारी तो उदर से आ जाते है तो उसकी तो कोई टेंशन नहीं होती ये मेरा ड्रेस भी जो उसके है वो मेरे देव अधर की शौप है उदर से हमने लिया था और रेडिमेट लिया था क्योंकि सिल्वाने का टाइम इतना नहीं था और बहुत बीजी क्योंकि एद के लिए जुनस है वो घर की डीप क्लीनिंग भी करनी होती है तो आप लोग भी बताहिए का आप लोग इद की लिए इद की ल का इप पश Weg बंद की ठैम मिले के मार में जूछी हो अब चुद कार् Digy सूप करका है या पैर लोग के लिए फुनकों मार घटाइम पर तो एंचाहलव नेक्सिगेर मैं pro ल Syn शुनके रहुत rewards शुट करूँका और इसूट कर आट पर इद साथ को ने गर को डेखने के तो वो भी मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी तो यह है कि आप इसको महिनेट करते हुए आप लोग गलव्स भी पहन सकते हैं और आपके अपनी वज़ी है लेकि मुझे गलव्स अच्छे नहीं लगते इतने पहनना तो मैं जएदा हाथ का यूस करते हुए अब मैंने इसके ओपर ये रैपिंग शीट जो है वो इसके ओपर मैंने रैप कर दी है तो अगर नहीं भी है तो कुछ आप प्लेट रख लें कुछ धकन वाला एर टाइट जा रहा है उसमें करके रख दें आप तो कोई इसमें मसला कोई नहीं बिने किया था और फिर मैंने उसको फ्राइब कर लेता है कि आता प्री शुक्त करके अशिए होता है थैनकी डिनरी पीपेशन में क्वाइब US तो यह मैं गून रही हो यह मैंने तो इसलो चाहिए बना रही हो इसके टीनरी हो एम अब मैंने डी तेल में सकते हैं gonna प्ले नहीं तो इसलोड को पहता है आटा गुंदा है यह देखे विवर्स रात का टाइम है और बारिश हो रही है जो आपको नजरा रहा है यह बारिश हो रही है और वेदर बहुत अच्छा हो गया था और विजली जमा करी थी और बारिश होई थी में कचले आपके लिए भी शूट कर लो तो यह है कि यह मैंने अपने टिकल के जो टू पीसे से एक लेक बाला और एक थाई चेस्ट वाला यह जोंसे हैं यह मैंने अलग करके रख लिए ने पर ने तो फिफ्टीन मिनट्स लगे होंगे इनको फ्राइ करते रहे तो गाइस इग्नोर कीजिए गाइस कडाही को क्योंकि इसको मैंने साफ करने की बहुत कोशिश की है मेरे तो नहीं हो सका तो अब आप कुछ है मैथे इसको साफ करने का तो मुझे बता दें प्लीज कि यह इसको साफ कैसे करें गे एंड इन रेंड इसका रजल study एक तार बहुत तेस्टी और बहुत आच्छा बनाठा और सब को पसंद अआया था और हाउस बाइफ के लिए तो यही बहुत बड़ी बात होती है जीत होती है कि उन वो खाना बनाइए और सब को संद आया और तह एक अज़िए पीस नहीं आपाका इते हैं तो यह सबसे जयादा अच्छा लगता है तो यह जो आपीस था यह काफी बड़ा था तो इसको fry करने के लिए आज को आज कि यह था के वल्टाके इस आज ट्रॉंड करके इसको ना किया है मैंने फ्र्राइ और यह में सेलिट त्यार कर रही हूं कि सेलिट के बगार तो हमारे घर लन्च ओ डिनर हो कुछ भी नहूता है तो आप भी बता हिए का अप लोग भी हैं अब सेलिट इस्तमाल करते हैं और कितना अपसंद करते हैं हमारे घर तो बच्चे जुन से हैं ज्यादा सैलिड में अनियन टुमैटो और कुकंबर खीरा वो यूज करते हैं यह देखें एक टिप भी है यह तोमाटर आपका कटना रहा हो सॉफ्ट हो दोड़ा तो इसको काटने के लिए आप टुमाटर को थोड़ा सा चाकू से जंस है वो कट लगा ले तो फिर एजिली स्लाइस हो जाते हैं तो इसके साथ मैंने चटनी भी बनाई थी और शुकर अला का सब काम अच्छे से हो गया था और टेस्ट भी अच्छा रहा अच्छा एक और बाद मैंने आपको बतानी थी के वैसे कैबिज भी मेरे ना टीट के बहुत प्रॉब्लम रही है इन दिनों में मेरे डॉक्टर के पास विजिट मेरा बहुत ज़्यदा रहा है तो डॉक्टर के पास जाना आना पिर आखर मैंने अपनी जूंसी है विज्टम टूथ जूंसी है वो निकल वा ली थी तो इज से कोई शेद फोर पहले तो वो भी मेरे साथ वो भी शूचार रहा था फिर मेरे बेटे के आक्सिडेंट हो गया था वो मैंने वीडियो आपके साथ थोड़ी शेयर की थी तो वह भी बस इनी मिसायल में लगे रहे बच्चे के साथ पी लगी अपने टीट का मसला भी था पर घर की टियारियां वगारा सफायां और बच्चों के कपड़ों को देखना और ईद के अपनी प्रिप्रेशन चुड़ियां लानी थी और बजारों के चक्कर बस इसमें इतना मैं नहीं शूट कर सकी तो बस आप लोग तो अपने फ्रेंड्स हैं आप तो जानते हैं कि इनसा हाउस वाइप के जि उसको जिम्हेदारी पूरी करनी पड़ती है वे शक अपनी तबिया ठीक हो नहों दूसों को देखना पड़ता है बच्चों को देखना पड़ता है तो जी रोजी मेरी डोटी भी तयार हो गई और बस खाना हमारा रेडिया मैं आपको दिखाती हूं कि कैसा बना और सबने बहुत तारीक की थी और फिर इसके बाद ने क्वार किए बड़त पिर मेरे दिल मूड हो रहा था पेस्टरी काने को वैसे इतना मीठा काने को दिल निक करता पर मेरे हब भी ले आये थे और फिर हमने वो एंज्जाइए की थी और दिखा रही हू range का ख ली प और हाडरा